हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board. इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक का चैप्टर नंबर 10 पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है वायुमंडल में जल। इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, मतलब आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में जो भी क्वेश्चंस दिए गए थे उनके मॉडल आंसर्स भी डिस्कस कर लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण multiple choice questions जो हैं वो देखने वाले हैं। दरअसल इस वीडियो को लाने का मकसद ये होता है कि आपकी जो एनसीईआरटी की बुक होती है उसमें वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या बड़ी सीमित होती है। मैक्सिमम तीन, चार या पांच क्वेश्चंस दिए होते हैं, लेकिन तीन, चार या पांच क्वेश्चन सॉल्व कर लेने भर से आपकी तैयारी बेहतर नहीं हो सकती। और मैग्नेट ब्रेन्स का उद्देश्य है आप लोगों की बेहतर तैयारी सुनिश्चित करना, बार-बार प्रैक्टिस करवाना, और इसीलिए हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ लगभग 25 एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वैकल्पिक प्रश्न पूछा जा रहा है कि गर्म वायु व ठंडी वायु के संपर्क से कौन सी वर्षा होती है। हम लोगों ने चक्रवातीय वर्षा, पर्वतीय वर्षा, संवहनीय वर्षा के बारे में विस्तार से बातें की हैं। तो बस हमें बताना है कि गर्म एवं ठंडी वायु के मिक्सचर से कौन सी वर्षा होती है। वर्षण होता है, चक्रवाती वर्षा होती है, पर्वतीय वर्षा होती है या संवहनीय वर्षा होती है। भाई संवहनी वर्षा हम लोगों ने देखा भूमध्य रेखीय प्रदेशों में तेज धूप या गर्मी के कारण जो संवहनीय धाराएं उठती हैं इस वजह से होती है। पर्वतीय वर्षा ढाल के कारण होती है, लेकिन चक्रवातीय वर्षा, चक्रवाती वर्षा वाताग्रों के कारण जहां पर ठंडी वायु राशि और गर्म वायु राशियां मिलती हैं चक्रवात पैदा होते हैं वहां पर चक्रवातीय वर्षा होती है। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, चक्रवाती वर्षा। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर दो को हम लोग देख लेते हैं। किसी प्रदेश में पूरे वर्ष भर या सभी ऋतुओं में वर्षा होती है। अगर ऐसा कोई प्रदेश है जहां पर सभी ऋतुओं में वर्षा होती है, ठीक है, कोई सी ऋतु ऐसा नहीं है जो बिना वर्षा के रहती हो, तो सभी ऋतुओं में कौन से जो है वर्षा हम लोगों को देखने को मिलती है, बताना है हम लोगों को। मरुस्थलीय प्रदेश, मानसूनी प्रदेश, भूमध्य रेखीय प्रदेश या भूमध्य भूमध्य सागरीय प्रदेश। ठीक है, तो सही आंसर हम लोगों को बताना है। सही आंसर है ऑप्शन सी, भूमध्य रेखीय प्रदेश। क्यों भाई भूमध्य रेखीय प्रदेश सही आंसर क्यों है? क्योंकि भूमध्य रेखा आप लोगों को पता है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा और कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच जो है वो सूर्य जो है लगातार गति करता है और धूप हमेशा इस क्षेत्र में रहती है। सूर्य की विकिरणें सबसे ज्यादा इस क्षेत्र में पड़ती हैं, इसलिए सबसे ज्यादा गर्मी इस क्षेत्र में हम लोगों को देखने को मिलती है और यही कारण है कि यहां पर लगातार वर्ष भर हमें वर्षा देखने को मिलती है सभी ऋतुओं में। तो सही आंसर है भूमध्य रेखीय प्रदेश। ठीक है, ऑप्शन सी। तीसरे नंबर का प्रश्न है कि पर्वत से टकराकर उसके एक ओर होने वाली वर्षा कहलाती है वर्षण, चक्रवाती वर्षा, पर्वतीय वर्षा या संवहनीय वर्षा। भाई सीधे तौर पर सही आंसर है कि जो जलवाष्प है, जलवाष्प जो है वो ढाल के सहारे क्या करती है, ऊपर उठती है, हम सभी को पता है। ऊपर उठने के क्रम, क्रम में कौन सी प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, संघनन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। हम सभी को पता है कंडेंसेशन जो है वो प्रारंभ हो जाता है, संघनन प्रारंभ हो जाता है और संघनन के प्रारंभ होने के बाद वर्षा होती है और ऐसी वर्षा को कौन सी वर्षा बोलते हैं, पर्वतीय वर्षा बोलते हैं। नाम से ही स्पष्ट है, पर्वत से टकराकर होने वाली वर्षा पर्वतीय वर्षा। ठीक है, सही आंसर है ऑप्शन सी। चलिए चौथे नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, किस प्रदेश में जाड़ों में वर्षा होती है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पता है जहां पर ठंड में बारिश होती है हम लोगों को बताना है वो कौन सा प्रदेश है। भूमध्य सागरीय प्रदेश, सवाना प्रदेश, विषुवत रेखीय प्रदेश का और खा का और गा दोनों। देखिए विषुवत रेखीय प्रदेश तो इसका आंसर नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा विषुवत रेखीय प्रदेश में तो वर्ष भर बारिश होती है, सिर्फ जाड़ों यानी ठंड में सर्दी में बारिश होती है ऐसा नहीं है। इसका जो सही आंसर है वो है भूमध्य सागरीय प्रदेश। जो भूमध्य सागरीय प्रदेश है ना, मेडिटेरेनियन जो सी है उसके आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर जाड़ों यानी ठंड में बारिश होती है। हमारे यहाँ अगर अगर हम लोग भारत की बात करते हैं तो भारत में तमिलनाडु में ठंड में बारिश होती है। हमारे यहाँ नॉर्मली जो है वो गर्मियों के बाद जो है मानसून का जो मौसम है वो स्टार्ट होता है, लेकिन तमिलनाडु में ठंड में बारिश होती है। लेकिन अगर हम विश्व स्तर की बात करें तो भूमध्य सागरीय प्रदेशों में जाड़ों में बारिश देखने को मिलती है। नेक्स्ट चैप्टर हम लोगों को पता है विश्व का जलवायु वितरण पढ़ना है, उसमें भी ये टॉपिक जो है वो बहुत काम आएगा। इस प्रश्न का उत्तर वहां भी आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, जहां पर हम जलवायु का वर्गीकरण पढ़ेंगे। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, भूमध्य सागरीय प्रदेश। चलिए पांचवें नंबर का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। हल्के कोहरे को क्या बोलते हैं? कोहराई बोलते हैं, कुहासा बोलते हैं, ला बोलते हैं या फिर ओस बोलते हैं। हल्के कोहरे को क्या बोला जाता है? और हल्के कोहरे को बोला जाता है कुहासा, जिसमें नमी की मात्रा जो होती है वो थोड़ी सी ज्यादा होती है। ठीक है, सही आंसर है इसका ऑप्शन बी। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये पांच प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आ रहा है ना वीडियो में? साथ साथ आप लोगों को प्रैक्टिस करते हुए चलना है, सही आंसर गेस करना है, फिर आप लोगों को राइट टिक सही आंसर देखना है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मेरे साथ एकदम सही आंसर देखते हुए चले, ऐसे में तो प्रैक्टिस होगी नहीं। आप लोगों को क्या करना है, प्रश्न सुनना है, वीडियो को पॉज करना है, फिर आप लोगों को मन में आंसर गेस करना है और फिर देखना है कि आप लोगों ने सही आंसर गेस किया है या नहीं। यही तैयारी, यही जो पैटर्न है, और इसी तरीके से आप लोग अगर पढ़ेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फटाफट वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए छठवें नंबर का प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित प्रकार के बादलों में से आकाश में सबसे ऊंचा बादल कौन सा है? सबसे ऊंचे मेघ हम लोगों ने पढ़ा थे, कपासी मेघ, स्तरीय मेघ, वर्षा मेघ या पक्षाभ मेघ। पक्षाभ मेघों के बारे में मैंने ट्रिक आप लोगों को बताई थी। पक्षी एकदम आकाश में एकदम ऊंचाई तक उड़ते हैं तो पक्षाभ मेघ सबसे ऊंचाई पर पाए जाएंगे। पंख, जो पक्षी होते हैं उनके पंखों के समान ये वृक्ष जो हैं, वो वृक्ष बोल रहा हूं मैं, मेघ जो है, बादल जो हैं वो होते हैं, इसलिए इनका नाम है पक्षाभ मेघ। लगभग आठ से ग्यारह हजार, आठ से ग्यारह हजार मीटर यानी आठ से ग्यारह किलोमीटर, कई बार कोई बुक में बारह किलोमीटर भी लिखा है, इतनी ऊंचाई पर ये मेघ जो है वो पाए जाते हैं। बारिश होती है क्या इन मेघों से? नहीं, बारिश नहीं होती। तो सबसे ज्यादा ऊंचाई पर पाए जाने वाले मेघ है पक्षाभ मेघ। वेरी आईएमपी प्रश्न, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। चलिए सातवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। भूमध्य सागरीय वर्षा पेटी स्थित है। भूमध्य सागरीय, विषुवतीय पेटी नहीं पूछा जा रहा है, भूमध्य सागरीय वर्षा पेटी पूछा जा रहा है। 40 से 60 डिग्री अक्षांशों में, 30 से 45 डिग्री अक्षांशों में, 40 से 50 डिग्री अक्षांशों में या 30 से 40 डिग्री अक्षांशों में। तो भूमध्य सागरीय जो वर्षा पेटी है वो 30 से पैंतीस, पैंतालीस डिग्री अक्षांशों में स्थित है, जहां पर अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, जाड़ों में सर्दियों में बारिश होती है। अक्षांशीय वितरण हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में भी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, वहां पर और दो है, दो बार जो है आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए आठवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रमण युगल वायुमंडल में जलवाष्प की उपस्थिति के लिए उत्तरदायी है? तो हम लोगों को वायुमंडल में जो जलवाष्प देखने को मिलती है वो किस कारण से देखने को मिलती है? संघनन, संघनन तथा वर्षण के कारण, वाष्पीकरण तथा संघनन के कारण, वाष्पोत्सर्जन तथा संघनन के कारण या वाष्पीकरण तथा वाष्पोत्सर्जन के कारण। हम लोगों को बताना है कि जो जो हमारे वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा हम लोगों को देखने को मिलती है, वो जलवाष्प की मात्रा कहां से आती है? वाष्पोत्सर्जन से या फिर वाष्पीकरण से या संघनन से, किससे आती है? भाई वाष्पीकरण का मतलब मैंने आप लोगों को बता दिया था कि अगर जलाशयों से द्रव जो जल है अगर भाप के रूप में, गैस के रूप में वायुमंडल में पहुंच रहा है, मतलब वो है वाष्पीकरण। अगर पौधों की पत्तियों के माध्यम से, पौधों की पत्तियों के माध्यम से अगर जलवाष्प वायुमंडल में पहुंच रही है तो वो है वाष्पोत्सर्जन। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, वाष्पीकरण तथा वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, चलिए अब हम नवा प्रश्न देख लेते हैं, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नवा प्रश्न है, सापेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जो ह्यूमिडिटी है हम किससे नापते हैं? एनीमोमीटर से, बैरोमीटर से, हाइग्रोमीटर से या हाइड्रोमीटर से। ठीक है, एनीमोमीटर से, से वायु की गति नापते हैं, बैरोमीटर से वायुमंडलीय एटमॉस्फेयर प्रेशर जो है नापते हैं, लेकिन आर्द्रता अगर नापी जाती है तो वो हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। हाइग्रोमीटर बहुत ही ज्यादा आईएमपी प्रश्न, सापेक्षिक आर्द्रता, निरपेक्ष आर्द्रता, विशिष्ट आर्द्रता बहुत अच्छे से पढ़ी है हम लोगों ने। सापेक्षिक आर्द्रता, हाइग्रोमीटर, क्या थी परिभाषा याद आ रही है कि वायुमंडल में जितनी जलवाष्प मौजूद है और कितनी जलवाष्प धारण करने की क्षमता है, इसे हम लोग सापेक्षिक आर्द्रता कहते हैं। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, हाइग्रोमीटर। दसवें नंबर का प्रश्न है, संघनन से क्या होता है? संघनन कंडेंसेशन से क्या होता है? हिमकण पिघलने लगते हैं, जल हिमकणों में बदल जाते हैं, वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प जल कणों में परिवर्तित होते हैं और जल जलवाष्प में बदल जाता है। भाई संघनन की प्रक्रिया ये है कि जब जल जो है या जलवाष्प जो है वो जल में परिवर्तित हो जाती है, मतलब जो जलवाष्प वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया से वाष्प वाष्पोत्सर्जन से वाष्पीकरण से वायुमंडल में पहुंची है, वो और ऊंचाई पर पहुंचने पर, ठीक है, जल जलवाष्प जो है ऊंचाई पर जा रही है और अधिक ऊंचाई पर जाएगी तो क्या होगा, यहां पर कंडेंसेशन संघनन स्टार्ट हो जाएगा और फिर स्टार्ट होगी, फिर स्टार्ट होगी बारिश। ठीक है, तो सही आंसर है ऑप्शन सी, वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प जल कणों में परिवर्तित होते हैं। ठीक है, चलिए ग्यारहवें नंबर का प्रश्न देख लें, बहुत ही आईएमपी प्रश्न है, super IMP, double star mark कर लीजिए, क्वेश्चन पूछा ही जाएगा एग्जाम में। ओसांक वह तापमान है, ओसांक का मतलब क्या, क्या होता है पहली बात बता दीजिए। वह तापमान है जब वर्षण आरंभ होती है। वर्षण मतलब जो बारिश है जल के रूप में हो रही है, ओले के रूप में हो रही है, सब कुछ वर्षण के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ओसांक वह तापमान है जब वर्षण आरंभ होता है, जलवाष्प जल में परिवर्तित होने लगता है, मेघों की रचना शुरू होती है या वाष्पीकरण आरंभ होता है। तो ओसांक कौन सा तापमान है आप लोगों को बताना है। तो ओसांक वह तापमान है जब मेघों की रचना, बादलों का निर्माण जो है वो शुरू होता है। वह तापमान जब मेघों का निर्माण स्टार्ट होता है, अभी मेघ जो है बरसना स्टार्ट नहीं हुए, यहाँ पर तो जल में परिवर्तित ही होने लगे, बरसने ही लगे। लेकिन यहाँ पर जब मेघों की रचना स्टार्ट होती है ऊंचाई पर जलवाष्प के जाने के क्रम में, तो ओसांक हम उस टेम्परेचर को बोलते हैं जिस टेम्परेचर पर भी मेघों का निर्माण स्टार्ट होने लगेगा। ठीक है, सही आंसर है ऑप्शन सी। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी, मजा आ रहा है ना वीडियो में। अगर आप सही आंसर गैस कर पा रहे हैं तो एक बार मुझे बताइए कि कितना अच्छा आप लोगों को लग रहा है। अगर आप सही आंसर टिक कर पा रहे हैं, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना है कि सर ये प्रश्न समझ में नहीं आया, मैं डेफिनेटली आपके प्रश्नों का उत्तर दूंगा। ठीक है, बारहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। चलिए, वह प्रक्रिया जिससे संघनित जलवाष्प जल कणों या हिमकों में वायुमंडल से भूतल पर गिरने लगते हैं। तो जल कणों या हिमकों के रूप में वायुमंडल से भूतल पर गिरने लगते हैं, किस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं? वृष्टि, वाष्पोत्सर्जन, वाष्पीकरण या संघनन। तो सही आंसर है इसका वृष्टि। वृष्टि का मतलब होता है वर्षा। ठीक है, वर्षा क्या है? वर्षा मतलब जल कणों जो आ, क्या बोलते हैं, संघनन की प्रक्रिया के बाद जो जल भूतल पर गिरने लगता है तो इसे हम लोग वृष्टि कहते हैं, बारिश बोलते हैं। ठीक है, चलिए तेरहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र संवहनीय वर्षा प्राप्त करता है? संवहनीय वर्षा, कन्वेक्शनल रेनफॉल हम लोगों को बताना है। उत्तर पश्चिमी यूरोप, भूमध्य सागर, पश्चिमी घाट या भूमध्य रेखीय खंड। ठीक है, अभी मैंने बताया था कि जो जीरो डिग्री अक्षांश है, यहां पर इसके आसपास के क्षेत्रों में चूंकि संवहनीय धाराएं चलती हैं। क्यों चलती हैं संवहनीय धाराएं? क्योंकि तेज एकदम जो सूर्य जो है एकदम सीधी रोशनी यहां पर बिखेरता है। चूंकि संवहनीय धाराएं यहां पर चलती हैं इसलिए यहां से संवहनीय धाराएं चलने के कारण संवहनीय वर्षा होती है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, भूमध्य रेखीय खंड। ठीक है, चलिए चौदहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। भूतल के निकट जलवाष्प के संघनन से बने जलकणों या हिमकणों के झुंड जिससे दृश्यता बहुत कम हो जाती है। मतलब जो भूतल पर जो कल जलवाष्प के जो कण बने हैं जिसमें विजिबिलिटी एकदम ब्लॉक हो गई है, उसे क्या बोलते हैं? वर्षा बोलते हैं, कोहरा बोलते हैं, मेष बोलते हैं या आर्द्रता बोलते हैं। मेष लिखा हुआ है लेकिन आप मेघ समझ सकते हैं। ठीक है, कई बार ऐसे शब्द भी जानबूझ के इंक्लूड कर दिए जाते हैं वैकल्पिक प्रश्नों में ताकि आप लोगों को लगे कि ये नया शब्द नया शब्द है, हम लोगों ने सुना नहीं है, शायद यही जो है इसका सही आंसर होगा। लेकिन आप लोगों को कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। सही आंसर है कोहरा। कोहरे के कारण दृश्यता या विजिबिलिटी जो है वो बहुत कम हो जाती है। कोहरे के कारण विजिबिलिटी कम हो जाती है और कोहरा क्या है? भूतल के निकट जलवाष्प के संघनन से बने हुए एक रचना को हम लोग कोहरा बोलते हैं। सही आंसर है ऑप्शन बी।
पंद्रहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, संसार में सबसे अधिक वार्षिक वर्षा का क्षेत्र कौन सा है? जहां पर सबसे ज्यादा वर्षा जो है होती है, उष्णकटिबंध 20 डिग्री से 30 डिग्री अक्षांश, ध्रुवीय प्रदेश या भूमध्य रेखीय खंड। सबसे ज्यादा बारिश कहां पर होगी? ऑब्वियस सी बात है जहां पर सबसे ज्यादा गर्मी होगी। सबसे ज्यादा गर्मी कहां पर होगी? जीरो डिग्री अक्षांश पर होगी, और जीरो डिग्री अक्षांश को ही क्या बोलते हैं? भूमध्य रेखीय खंड बोलते हैं। मतलब कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो प्रश्न डेफिनेटली आप लोगों से बन जाएगा। देखिए डायरेक्ट उन्होंने ऐसा नहीं है जीरो डिग्री अक्षांश लिखा है, संसार में सबसे अधिक वर्षा का क्षेत्र पूछ लिया गया है, तो दिमाग तुरंत लगाना है कि वर्षा कहां पर होगी, जहां पर गर्मी पड़ेगी, जलवाष्प ऊपर उठेगी तभी तो बारिश होगी। गर्मी कहां पर पड़ेगी? सबसे ज्यादा गर्मी तो जीरो डिग्री अक्षांश पर पड़ती है। सबसे ज्यादा गर्मी चूंकि जीरो डिग्री अक्षांश पर पड़ती है इसलिए यहां पर संघनन स्टार्ट होगा और यहीं पर सबसे ज्यादा बारिश होगी। सही आंसर है ऑप्शन डी, भूमध्य रेखीय खंड। ठीक है, चलिए सोलहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। सोलहवें नंबर का प्रश्न, पश्चिमी उत्तर प्रदेश तथा पंजाब में शीतकाल में किस प्रकार की वर्षा होती है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न यूपी में और पंजाब में ठंड के दिनों में कभी-कभी वर्षा हम लोगों को देखने को मिलती है। वाताग्रीय वर्षा, पश्चिमी विक्षोभ वर्षा, पर्वतकृत वर्षा या संवहनी वर्षा। दरअसल क्या है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का आगमन जो है हमारे पश्चिमी भारत में होता है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात हमारे पश्चिमी भारत में थोड़े बहुत जलवाष्प को ग्रहण करके लाते हैं और इसी इसी घटना को बोला जाता है पश्चिमी विक्षोभ। क्या बोला जाता है? पश्चिमी विक्षोभ। ये जो पश्चिमी विक्षोभ हैं ये रबी की फसल, खासकर गेहूं की जो फसल है ना, इसके लिए बहुत लाभदायक होते हैं। कभी-कभी ठंड के दिनों में हल्की फुल्की बारिश देखने को मिलती है, रबी की फसल के लिए बेहद ज़्यादा महत्वपूर्ण, ज़रूरी। इससे रबी की फसल बहुत अच्छी होती है पश्चिमी विक्षोभ द्वारा। कुल मिलाकर आप समझ सकते हैं चक्रवाती ही वर्षा का, चक्रवाती वर्षा का ही एक रूप है पश्चिमी विक्षोभ। सही आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए सत्रहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। किस खंड में निरपेक्ष आर्द्रता जो है अधिक होती है? ऐसा कौन सा प्रदेश है जहां पर निरपेक्ष आर्द्रता अधिक होती है? पर्वतीय प्रदेश, ध्रुवीय प्रदेश, मरुस्थलीय प्रदेश या भूमध्य रेखीय खंड। तो सही आंसर होगा इसका भूमध्य रेखीय खंड। निरपेक्ष आर्द्रता अगर आप लोगों को पता है मतलब, तो सही आंसर भी पता होगा। भाई निरपेक्ष आर्द्रता का मतलब क्या होता है और सापेक्ष आर्द्रता का मतलब क्या होता है? ठीक है, निरपेक्ष का मतलब क्या होता है एक बार मैं बता देता हूं आप लोगों को। निरपेक्ष और सापेक्ष, अगर आप लोगों को वो मेरा भूख वाला एग्जाम्पल याद है ना, उससे आप समझ पाएंगे निरपेक्ष आर्द्रता और सापेक्ष आर्द्रता। निरपेक्ष आर्द्रता मतलब करंटली वायुमंडल में कितनी जलवाष्प जो है वो मौजूद है, करंटली वायुमंडल में कितनी जलवाष्प मौजूद है, वास्तविक रूप से कितनी जलवाष्प मौजूद है, एक्चुअल डेटा क्या है, इसे हम लोग निरपेक्ष आर्द्रता बोलते हैं। मतलब वास्तविक रूप से उपलब्ध जलवाष्प की मात्रा।
इससे ही हम लोग बोलते हैं निरपेक्ष आर्द्रता। मतलब अभी करंटली कितनी भूख लगी हुई है। आप बोलेंगे कि सर मुझे चार रोटी की भूख लगी हुई है, मतलब ये क्या है, निरपेक्ष आर्द्रता, निरपेक्ष भूख हो गई एक तरीके से, परिभाषा बना रहे हैं ना हम लोग, ये क्या हो गई, निरपेक्ष भूख। अब हम लोग सापेक्ष आर्द्रता देख लेते हैं। सापेक्षिक आर्द्रता क्या होती है? सापेक्षिक आर्द्रता ये होती है कि भैया करंटली वायुमंडल में कितनी वास्तविक आर्द्रता मौजूद है, करंटली वायुमंडल एटमॉस्फेयर में कितनी वास्तविक आर्द्रता मौजूद है और कितनी क्षमता है, क्षमता कितनी है भाई ग्रहण करने की। अगर हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सापेक्षिक आर्द्रता हो जाएगी। समझ में आया? नहीं समझ में आया तो इधर पर देख लीजिए। मान लीजिए कि आपको, आपको मान लीजिए दो रोटी अभी तक मिली है, आपको, आपने क्या है दो रोटी खाई है, लेकिन आप खा कितनी सकते हैं? आप खा चार सकते हैं। चार रोटी की भूख है आप लोगों को, लेकिन आप लोगों ने दो रोटी खाई है, तो ये सापेक्षिक आर्द्रता का फॉर्मूला हो जाएगा। मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, और इस तरीके से सापेक्षिक आर्द्रता का मान हो जाएगा 50%। मतलब जितनी वास्तविक क्षमता है और एक्चुअल जितनी वास्तविक मात्रा है और एक्चुअल में जितनी क्षमता है उसको हम लोग बोलते हैं सापेक्षिक आर्द्रता। तो आप, अब आप मुझे बताइए कि निरपेक्ष आर्द्रता पूछा था तो कहां पर आर्द्रता ज्यादा होगी? जहां गर्मी ज्यादा होगी। गर्मी कहां ज्यादा होगी? भूमध्य रेखीय खंड में। जहां पर निरपेक्ष का मतलब होता है वास्तविक, ठीक है, एक्चुअल में जितनी जलवाष्प जो है मौजूद है, तो एक्चुअल में कितनी जलवाष्प मौजूद होगी? वो होगी भूमध्य रेखीय खंड में जलवाष्प ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि गर्मी ज्यादा होगी। सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए 18वें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। आर्द्रता किसे कहते हैं? आर्द्रता किसे कहते हैं हम लोगों को बताना है। बादलों के बनने की प्रक्रिया को, वर्षण को, वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा को, या फिर वर्षा की मात्रा, मात्रा को। आर्द्रता ह्यूमिडिटी किसे बोलते हैं? ठीक है, तो ह्यूमिडिटी बोलते हैं वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा को। और यही की यही परिभाषा आप लोगों को जो एनसीईआरटी की जो बुक है ना आप लोगों की एनसीईआरटी की, उसमें ये सीधे सीधे परिभाषा दी गई है। पहले जलवाष्प के बारे में बताया गया है कि जलवाष्प कैसे होती है, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन से पहुंचती है, और इसी जलवाष्प को आर्द्रता कहा जाता है। सीधे तौर पर यही परिभाषा लिखी है। ध्यान से चैप्टर पढ़ेंगे सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। ठीक है, 19वें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। भारत के दक्षिणी पठार पर कम वर्षा का मुख्य कारण क्या है? भारत का जो दक्षिणी पठार है, दक्षिणी हिस्सा है, वहां पर कम बारिश होती है। क्यों होती है? कम वाष्पीकरण होता है क्या वहां पर? वृष्टि छाया में स्थित होना, पठारी धरातल या अधिक तापमान। चलिए दक्षिण भारत बना लेते हैं भाई। सबसे पहले दक्षिण भारत बनाते हैं तो सिर्फ ऐसा बनाते हैं क्या? नहीं भाई, कुछ परमानेंट स्थलाकृतियां हैं उनको भी बनाते हैं। और परमानेंट स्थलाकृतियां कौन सी हैं? पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट।
पश्चिमी घाट पर बारिश पश्चिमी साइड बहुत ज्यादा हो जाती है। क्यों? क्योंकि वही पर्वतीय वर्षा होने के कारण, ठीक है। यहाँ पर कौन सी वर्षा होती है? पर्वतीय वर्षा। तो मुंबई, गोवा, यहाँ पर ज्यादा बारिश होती है। इस क्षेत्र में ज्यादा बारिश होती है, इस क्षेत्र में वर्षा नहीं होती। क्रॉस का साइन लगाए मतलब वर्षा नहीं का मतलब कम होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ तो भैया पूरी जलवाष्प जो थी संघनन प्रक्रिया द्वारा बादलों में बदल गई और बादलों ने पानी बरसा दिया। लेकिन अब हवाएं जो है वो भारी होने के बाद नीचे उतर रही हैं। अब हवा जो है जब हल्की होती है, गर्म होती है, ऊपर चढ़ती है तब बारिश होती है। हवा जब भारी होती है, नीचे जाती है, तब वर्षा नहीं होती। मतलब इसका सही आंसर होगा कि ये जो क्षेत्र है दक्षिण भारत का, ये वृष्टि छाया क्षेत्र है, रेन शेडो एरिया है। और रेन शेडो एरिया होने की वजह से हवाएं भारी होती हैं, भारी होती हैं, नीचे उतरती हैं, नीचे उतरती हैं, मतलब जलवाष्प वाटर वेपर ग्रहण नहीं करती हैं, ग्रहण नहीं करती हैं तो वर्षा कैसे होगी? मतलब कुल मिलाकर ये जो है दक्षिण का पठार, ये वृष्टि छाया क्षेत्र में अवस्थित है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को 19वां प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए 20वें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में सामान्यतः किस प्रकार की वर्षा होती है? शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र आप लोगों से पूछ रहे हैं कि किस प्रकार की वर्षा होती है, पर्वतीय वर्षा, संवहनीय वर्षा, चक्रवातीय वर्षा या इनमें से कोई नहीं। शीतोष्ण कटिबंधीय जो क्षेत्र है वहां पर शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होते हैं तो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातीय वर्षा भी होगी, है ना। चक्रवातों से चक्रवातीय वर्षा भी तो होती है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब देखिए, संवहनी वर्षा तो नहीं होगी क्योंकि शीतोष्ण कटिबंध है, ऊपर वाला कटिबंध है, तो यहाँ पर संवहनी वर्षा नहीं होती। पर्वतीय वर्षा भी नहीं होगी, पर्वत नहीं होते क्योंकि, लेकिन चक्रवात उत्पन्न होते हैं इसलिए चक्रवातीय वर्षा होगी। इस प्रकार हम लोगों ने 20 प्रश्न देख लिए हैं। समझ रहा हूं मैं, उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो समझ में आ रही होगी। बार बार प्रैक्टिस हो सके इसीलिए मैं ज्यादा प्रश्नों को इस वीडियो में लेकर आया हूं। अगर आप पूरे प्रश्न देख लेंगे ना तो किसी भी तरीके का कोई डाउट आप लोगों को इस चैप्टर से संबंधित नहीं मिलेगा और होगा भी नहीं। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फटाफट वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए अब लो अब हम लोग 21वें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। मानव के लिए वायुमंडल का सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा है? ये सीधे सीधे मैंने जो है एनसीईआरटी का प्रश्न आप लोगों के लिए उठा लिया गया है, उठा लिया है। अब देखिए यहाँ पर बताया है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, धूलकण और जलवाष्प। सबसे ज्यादा जरूरी तो भाई हमारे लिए क्या है? ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन से ज्यादा जरूरी कुछ नहीं है। हम सांस लेते हैं, वरना बिना ऑक्सीजन के क्या ही होगा। लेकिन चूंकि चैप्टर जो है मैंने बताया है कि वायुमंडल में जल चैप्टर का नाम है, जलवाष्प के बारे में ही पूरा चैप्टर है, इसलिए चैप्टर के हिसाब से इसका सही आंसर जलवाष्प होगा। आप लोगों को अगर ये प्रश्न जाए, आप लोगों को भी जलवाष्प ही टिक करना है। वो तो एनसीईआरटी जिन्होंने लिखा हुआ है, राइटर जो है, उन्होंने ऑक्सीजन गलत ऐड कर दिया है इसमें, ठीक है। ऑक्सीजन से जरूरी क्योंकि कुछ नहीं है। सही आंसर है ऑप्शन डी जलवाष्प।
बहुत अच्छा प्रश्न, 22वें नंबर का प्रश्न पूछा जा रहा है कि कपासी मेघ, कपासी मेघ पाए जाते हैं। सबसे पहले कपासी मेघ क्या होते हैं आप लोगों को पता होना चाहिए। ऐसे मेघ जो रुई के समान, कपास के समान दिखाई देते हैं, उन्हें हम कपासी मेघ बोलते हैं। तो ये मेघ कितनी ऊंचाई पर मिलते हैं? 21 से 30 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य। नहीं भैया, इतने ऊंचे कहाँ मिलेंगे, पक्षाभ मेघ भी इतने ऊंचे नहीं होते। 10 से 15 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य नहीं, इतनी ऊंचाई तो हम लोगों ने नहीं पढ़ी। 5 से 7 किलोमीटर ऊंचाई के मध्य या 2 से 3 किलोमीटर ऊंचाई के मध्य। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, 5 से 7 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य हम लोगों को कपासी मेघ जो है वो देखने को मिलते हैं, जो रुई के समान होते हैं और इसलिए इनका नाम है कपासी मेघ। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को यह प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तेईसवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। निम्नलिखित में से वह प्रक्रिया कौन सी है जिसके द्वारा जल द्रव्य से गैस में बदल जाती है? जो जल होता है वो द्रव्य से गैस में किस प्रक्रिया द्वारा बदलता है? वर्षण, वाष्पोत्सर्जन, वाष्पीकरण या संघनन। ठीक है, तो जल द्रव्य से, मतलब सामान्यतः जो महासागरों में जल पड़ा हुआ है वो गैस में बदल जाता है, इस प्रक्रिया को हम लोग वाष्पीकरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। सेम प्रक्रिया अगर पेड़ पौधों में होगी तो क्या बोलेंगे? वाष्पोत्सर्जन। भाई जो पेड़ों की पत्तियों में जो मौजूद जल है अगर वो वायुमंडल में पहुंच जाता है जलवाष्प के रूप में, फिर इसे वाष्पोत्सर्जन कहेंगे। लेकिन अभी अगर महासागरों का जल है वायुमंडल में पहुंच रहा है तो इसे हम वाष्पीकरण कहेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सही आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, चौबीसवें नंबर का प्रश्न, सेकंड लास्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वायु की उस दशा को दर्शाता है जिसमें नमी उसकी पूरी क्षमता के अनुरूप होती है? मतलब क्षमता थी चार रोटी खाने की, चार ही रोटी खा ली। क्षमता कितनी थी? चार रोटी खाने की, चार ही रोटी खा ली, और इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो कितना हो गया? हंड्रेड परसेंट। मतलब ये जो प्रतिशत वाली चीज है, क्षमता वाली चीज है, ये किसमें होती है? निरपेक्ष आर्द्रता में होती है। किसमें होती है? निरपेक्ष आर्द्रता में होती है। लेकिन आप लोगों से वायु की उस दशा को बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि वायु की उस दशा को जिसमें उसकी जो क्षमता थी नमी धारण करने की वो पूरी जो है खत्म हो गई। मतलब क्या हो गए? अब हम तृप्त हो गए, संतृप्त हो गए। भाई मुझे चार रोटी खानी थी, मैंने चार ही रोटी खा ली, तो मैं क्या बोलूंगा कि मैं तृप्त हो गया भाई, आज मैं बिल्कुल तृप्त हो गया हूं, मेरा पेट भरा गया है। मतलब ऐसा वायु भी बोलेगी कि अब मैंने पूरी नमी धारण कर ली है और अब मैं है तृप्त हो चुकी है। मतलब ऐसी हवा को बोलेंगे संतृप्त हवा। लेकिन अगर प्रतिशत में पूछ लिया जाए ना, आप लोगों से आर्द्रता पूछ ली जाए, ठीक है, क्या पूछ ली जाए आप लोगों से, आर्द्रता अगर पूछ ली जाए, ह्यूमिडिटी पूछ ली जाए, तो फिर आप निरपेक्ष आर्द्रता लगाएंगे, सेम परिभाषा रहेगी। और ठीक है, जब आर्द्रता पूछेंगे, लेकिन अभी वायु पूछ रहे हैं। चलिए लास्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, 25वें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन से बादल अधिक वर्षा करते हैं?
तो अधिक वर्षा करने वाले बादलों के बारे में पूछा जा रहा है, पक्षाभ स्तरीय, वर्षा स्तरीय, कपासी वर्षा या कपासी। तो हम लोगों ने पक्षाभ बादल, कपासी बादल, वर्षा बादल पढ़ा है ना ध्यान से, तो इसका सही आंसर होगा वर्षा स्तरीय। वर्षा स्तरीय जो बादल हैं वो बारिश के लिए उत्तरदायी होते हैं। पक्षाभ मेघों से, कपासी मेघों से बारिश नहीं होती, वर्षा स्तरीय मेघों से वर्षा होती है। काले घने मेघ याद आ रहा है ना? उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये 25 प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आया है कि नहीं वीडियो में? सही आंसर आप लोगों ने टिक किए हैं कि नहीं, गेस किए हैं कि नहीं? आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों से प्रश्न बने हैं कि नहीं। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस आप लोगों के लिए चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ भी जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और डाउट की स्थिति में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट्स पूछ लेने हैं। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.